चित्रकूट के मौजूदा विधायक और कांग्रेस के प्रत्याशी दीपक बैज जी हमारे साथ मौजूद है। चित्रकूट की विधानसभा की जनता के लिए आपने कौन से कौन से कार्य किए?
देखिए, पाँच साल पहले जब मैं चित्रकूट विधानसभा के वे प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ रहा था, विधायक का चुनाव लड़ रहा था 2013 में, पूरे गाँव में बिजली नहीं थी। लोगों का एक ही कहना था कि यहाँ भाजपा की सरकार है, कई विधायक यहाँ पे आए, हमारे गाँव में बिजली नहीं लगी है। हमने वादा किया था आपकी गाँव के गाँव में पाँच साल के अंदर हम बिजली लगा के देंगे। यहाँ पे तो मुख्यमंत्री को पता ही नहीं है कि बस्तर में और चित्रकूट में बिजली है कि नहीं है। हमने सड़क से लेकर सदन तक लड़ा, विधानसभा तक लड़ा, आज उसी का नतीजा है कि आज पूरे गाँव में बिजली लगी है।
लच्छूराम कश्यप जी इस बार मजबूती से अपना पक्ष रखेंगे, उनके बाद जनाधार बढ़ रहा है। ऐसों के बीच क्या कांग्रेस अपना चित्रकूट की विधानसभा बचा पाएगी?
कोई जनाधार नहीं बढ़ रहा है। लच्छूराम कश्यप का कार्यकाल 10 साल जनता देख चुकी है, उन्होंने लूट खसोट कर जनता को लूट डाला है और वो हमारे लिए कोई चुनौती नहीं है, ना कोई भाजपा चुनौती है। लच्छूराम कश्यप तो 10 साल रहे, क्षेत्र की जनता उनको कार्यकाल देख चुका है और हम लोगों ने पाँच साल गाँव में पैदल घूमकर, गाँव में सोकर, गाँव में मैंने एक हज़ार किलोमीटर पैदल घुमा है, मैंने गाँव में पचास दिन सोया है गाँव में। इसलिए क्षेत्र की जनता जानती है कौन विधायक ईमानदारी के साथ काम कर रहा है, कौन विधायक पैदल घूम पर जन, जनता को सुख दुख में साथ दे रहा है। ये क्षेत्र की जनता अच्छे तरह से जानती है, इसलिए क्षेत्र की जनता इस टाइम भी निश्चित रूप से भारी मतों से कांग्रेस को जिताएगी।
चित्रकूट की जनता के लिए अगले बार आपकी क्या योजनाएँ हैं जो अब तक नहीं पूरी कर पाए?
देखिए, बस्तर में सरकार नाम की चीज़ नहीं है और बस्तर में मेरी विधानसभा नहीं, पूरे बस्तर में मैं तो कहता हूँ सरकार के पास कोई प्लान नहीं है। इसलिए हम चाह रहे हैं कि इस टाइम छत्तीसगढ़ में अगर सरकार आएगी, हम बस्तर के लिए नए एक्शन प्लान तैयार करेंगे और बस्तर के लिए एक नए प्लान के साथ हम काम करेंगे। बस्तर के लिए एक अलग से हम लोग फंड की मांग करेंगे जो कि गाँव वालों और मतलब यहाँ के आदिवासियों और यहाँ के लोगों का एक भला हो सके। ये हम लोग प्लानिंग कांग्रेस की सरकार आने पर हम लोग करेंगे।
चलिए, देखने वाली बात होगी क्या चित्रकूट में जनादेश भाजपा के पक्ष में जाता है या कांग्रेस के पक्ष में। चित्रकूट यहाँ की विधानसभा क्षेत्र है जो काफी प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर है। कैमरामैन संतोष महानंद के साथ मैं सारंग।
Thank you.